Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो ध्यान दीजिएगा, करें कि find the area of figure 20.25। तो ये 20.25 ही है, इसकी एरिया निकालनी है in square centimetre. Okay, correct to one place of decimal. तो डेसिमल के एक प्लेस पर निकालना है, ठीक है। तो इसका मैं मतलब बताऊंगा मैं कि वन प्लेस ऑफ डेसिमल कैसे निकालते हैं, अभी हम लोग जब सॉल्व करेंगे तो हमें एक्चुअली जो एरिया निकालनी है वो जो ये फिगर है, जो दिया हुआ फिगर, इसके अंदर वाली एरिया फाइंड करनी है, ठीक है। कैसे फाइंड करेंगे, यहाँ तो इस फिगर का मतलब ही पता नहीं है कि ये ऐसे कैसे दिया हुआ है, कैसे निकालेंगे। एक्चुअली हमें करना क्या होगा कि जो ये वर्टेक्स है इसका नाम कुछ होगा, एक्चुअली मैंने लिखा नहीं है तो मैं लिख दूँगा फिर से। ये आपका ए दिया हुआ है, ये बी है और ये सी है और डी है और ये वाला ई तो मैंने लिखा ही है। तो ध्यान दीजिएगा, इसके अंदर का A B C D, A B C D एक रेक्टेंगल है एक्चुअली, या फिर स्क्वायर बोल सकते हैं, क्योंकि ये 10 सेंटीमीटर है और ये भी 10 सेंटीमीटर है। मतलब कि मैं यदि इसको डॉटेड लाइन से ज्वाइन कर दूं, यदि मैं ये ज्वाइन कर दूं तो क्या होगा कि एक ये बन जाएगा स्क्वायर, मीन्स 10 सेंटीमीटर का डीसी भी है और ये बीसी भी 10 सेंटीमीटर है, तो 10 सेंटीमीटर 10 सेंटीमीटर, ये भी 10 सेंटीमीटर ही होगा ए बी, क्योंकि ये पैरेलल है इसके और सेम वर्टिसेस। मतलब कि हम क्या करें कि ये जो ट्रेंगल है, इस ट्रेंगल की एरिया निकाल करके और इस रेक्टेंगल में से हम घटा दें, माइनस कर दें और ये सेमी सर्कल की एरिया ऐड कर दें, तो हमारा ये फिगर का एरिया निकल जाएगा। मतलब मैं ये बताना चाहता हूँ आपको, यहाँ से लिख देंगे हम सॉल्यूशन में, solution area of the figure is equal to क्या होगा, ध्यान दीजिएगा, area of A B C D means हमें क्या करना पड़ेगा कि एरिया ऑफ स्क्वायर, एक्चुअली ये स्क्वायर है, area of square A B C D, area of square A B C D जो है ए बी सी डी, इसमें से हमें माइनस करना पड़ेगा। क्या माइनस करना पड़ेगा? इस ट्रेंगल की एरिया, ये ट्रेंगल, क्योंकि हम जब ए बी सी डी का एरिया निकाल लेंगे तो पूरा निकल जाएगा ना, ये पूरा कंप्लीट यहाँ से पूरा निकल जाएगा। इसमें से हम यदि इस ट्रेंगल की एरिया माइनस कर देंगे तब जाकर ये बचा हुआ केवल पार्ट निकलेगा, मीन्स इतना पार्ट हमारा निकल जाएगा, ठीक है। ये वाला पार्ट जो है हमारा निकल जाएगा यदि हम माइनस कर देंगे ट्रेंगल ऑफ दिस, माने एरिया ऑफ दिस ट्रेंगल। तो हम लिख सकते हैं यहाँ पर कि एरिया ऑफ, एरिया को हम साठ में ए आर लिख सकते हैं, okay, area of triangle A E D, A E D. और आप देख सकते हैं कि ये जो ट्रेंगल है ए ई डी, ये रेक्ट, ये जो है राइट एंगल ट्रेंगल है, क्योंकि यहाँ पर 90 डिग्री एंगल बना हुआ है, ये 90 डिग्री एंगल है, ठीक है। तो हम इसको माइनस करेंगे, प्लस कर देंगे इसमें, और फाइनली हमारा ये जो बचा हुआ ये पार्ट है, ये कौन सा है, सेमी सर्कुलर रीजन। तो area of Area of semi circle, area of semi circle बस लिख देते हैं और यहाँ पे सॉल्व कर लेते हैं। तो area of square A B C D कितना होगा, A B into A B का क्या हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा, क्योंकि साइड का स्क्वायर होता है ना। एरिया ऑफ स्क्वायर क्या होगा, देखिए ए बी भी टेन सेंटीमीटर है और ये लेंथ ब्रेथ दोनों मतलब इक्वल है, इसलिए मैं स्क्वायर बोल रहा हूँ। तो ए बी स्क्वायर हो जाएगा minus area of triangle A E A E D, तो इसमें क्या होता है one by two into base into height, base into height. Area of right angle triangle क्या होता है, यही होता है one by two into base into height plus, अब प्लस कर देंगे क्या, एरिया ऑफ सेमी सर्कल। इस सेमी सर्कल का एरिया, सेमी सर्कल का एरिया क्या होता है, pi pi r square by two, मतलब कि पाई आर स्क्वायर होता है फुल सर्कल का और टू से डिवाइड कर देंगे तो सेमी सर्कल बन जाएगा। ए बी स्क्वायर कितना होगा, देखिए ten into ten means ten का स्क्वायर होगा minus one by two multiplied by base कितना है यहाँ पर ट्रेंगल का, देखिए ट्रेंगल का बेस है सिक्स और हाइट कितनी है, ये वाला हाइट है, है कि नहीं। देखिए जब राइट एंगल ट्रायंगल होता है इस तरीके से, तो इसमें ये जब नाइन्टी हो तो ये वाला बेस मानते हैं, तो इसको क्या मानते हैं, हाइट मानते हैं। तो सिक्स इंटू क्या हो जाएगा, एट हो जाएगा, plus pi r square, pi की value twenty two by seven multiplied by r square, r square कितना होगा, इसका आर कितना होगा बताइए। तो इस सेंटर से यहाँ से ये जो डिस्टेंस होगा वही होगा आर। तो आर जो वैल्यू होगी वो टेन, ये पूरे यहाँ से लेकर के यहाँ तक क्या है, टेन है, टेन का आधा होगा r, means ten upon two means five, इसलिए हम फाइव यूज कर सकते हैं यहाँ पर, फाइव, फाइव का स्क्वायर और होल अपान टू रहेगा ही, ये टू तो है ही, ओके। तो यहाँ पर आप लिख सकते हो since r equal to ten upon two means five centimetre, सबका हमने सेंटीमीटर में यूज किया है, तो यहाँ पर आपका कैलकुलेट करते हैं, तो ये हो जाएगा हंड्रेड माइनस यहाँ पर हो जाएगा टू वन टू, टू थ्री सिक्स और एट थ्री ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर हमने माइनस कर दिया, प्लस यहाँ पर सॉल्व करते हैं तो टू से टू वन टू और यहाँ पर हो जाएगा टू से इलेवन, मीन्स मिल जाएगा हमें eleven multiplied by five, five जा ट्वेंटी फाइव होल अपन सेवन, क्योंकि टू से कैंसिल आउट हो गया है, इतना बचा हमारा। अब यहाँ पर हंड्रेड में सीधे ट्वेंटी फोर माइनस करेंगे कितना आएगा, sixty, sorry seventy six, seventy six आएगा। सेवेंटी सिक्स में ऐड करना है इतना, तो अब यहीं पर डिवाइड मल्टीप्लाई कर लेते हैं पहले, तो ये हो जाएगा मल्टीप्लाई करने पे ट्वेंटी फाइव वन ट्वेंटी फाइव का five, two carry over, twenty five one twenty five and two twenty seven, इतना अपन सेवन हो गया। अब ध्यान दीजिए यहीं पर सारा कमाल है। अब क्या करना है कि वन डेसिमल प्लेस तक निकालना है, तो सेवन से हम डिवाइड करेंगे टू डेसिमल प्लेस तक। क्यों? क्योंकि राउंडिंग ऑफ हो सकता है। मैं बताता हूँ आपको कि राउंडिंग ऑफ का मतलब क्या है। जैसे कि आप यहाँ पर लिखेंगे अब सेवेंटी सिक्स प्लस, अब यहाँ पे सेवन से डिवाइड करेंगे तो डेसिमल में निकालेंगे आप वैल्यूज, ठीक है। सेवन से डिवाइड करने के बाद डेसिमल में वैल्यूज आएंगे और डेसिमल में टू प्लेस तक निकालना है। यदि वन प्लेस तक पूछा हो ना तो टू प्लेस तक निकालना ही चाहिए। क्यों निकालना चाहिए मैं बता रहा हूँ आपको। देखिए सेवन से डिवाइड करिए पहले, तो सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन होगा और कितना बचेगा सिक्सटी फाइव, तो सिक्सटी फाइव हो जाएगा यहाँ पे, सिक्स बचेगा और सिक्सटी फाइव हो जाएगा, ठीक है। अब हम यदि सेवन का टेबल पढ़ेंगे तो सेवन नाइन जा थर्टी सिक्स होता है, सेवन नाइन जा सॉरी सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री होता है, टू बचेगा। अब टू बचेगा तो अब कुछ है नहीं तो जीरो हमारा जो है डेसिमल आ जाएगा अब यहाँ पर, और डेसिमल आ जाएगा तो जीरो बढ़ेगा। कहने का मतलब है कि मैं इसको डिवाइड कर रहा हूँ, टू सेवेंटी फाइव को हम मैं डिवाइड कर रहा हूँ सेवन से, पहली बार मैं ले गया थ्री से और ट्वेंटी वन, तो यहाँ बचेगा सिक्स और ये फाइव को उतार दिया मैंने, फिर सेवन से ले गया मैं नाइन टाइम्स और ये हो गया सिक्सटी थ्री और यहाँ पे माइनस करने पर टू आ गया। अब डेसिमल बढ़ाना पड़ेगा यहाँ पे और जीरो बढ़ जाएगा, सेवन टू जा फोर्टीन, सेवन टू जा फोर्टीन, दो बढ़ जाएगा, एक बार करने पर ये सिक्स हो जाएगा और सिक्स फिर से जीरो बढ़ाएंगे, फिर आगे ले जाएंगे तो सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स होगा। अब नहीं ले जाएंगे, अब ले जाने की जरूरत नहीं है, तो यहाँ पर कितना बचेगा चार, यहाँ हो जाएगा फोर और ये हो जाएगा, ठीक है फोर हो जाएगा। तो अब नहीं ले जाना क्योंकि दो, दो डेसिमल प्लस ला करके हमारा काम हो गया है, क्योंकि हमें वन प्लस तक लाना ही है। तो अब इतना आ गया हमारा, कितना आ गया थर्टी नाइन पॉइंट टू एट। अब ध्यान दीजिए यहाँ पर जो एट आया है सेकेंड प्लेस पर, उसको हम राउंडिंग ऑफ कर देंगे। राउंडिंग ऑफ करने का मतलब क्या होता है कि जो भी यहाँ पर है, यदि फाइव से एबव है तो उसके पहले वाला डिजिट जो है एक बढ़ जाता है, एक इंक्रीज हो जाएगा। और यदि यहाँ पर मीन्स एट के पास यदि ये फाइव से लेस होता तो उसके इस एट के लेफ्ट वाला जो नंबर है टू, उसमें हम इंक्रीज नहीं करते, वो टू का टू ही रहता, ठीक है। मतलब आप समझ गए हैं, यहाँ पर जो एट है ये फाइव से ग्रेटर है, ठीक है, एट क्या है ग्रेटर देन फाइव है, इसलिए क्या होगा इसका जो लेफ्ट वाला जो नंबर है मतलब टू, वो एक नंबर से इंक्रीज हो जाएगा और एट को हम एलिमिनेट कर सकते हैं। इसको बोलते हैं हम लोग एस्टिमेट करना या फिर राउंडिंग ऑफ करना, ठीक है। तो हम यहाँ पर लिख देंगे seventy six plus thirty nine point three हो जाएगा ये। थ्री लिखने के बाद ये एट को हम हटा सकते हैं। तो ये एक्चुअली जो आ गया वो हमारा एक्चुअल आंसर आने वाला है। और पॉइंट थ्री हम लिए रहेंगे, पॉइंट थ्री और नाइन को ऐड करिए, नाइन सिक्स फिफ्टीन का five one carry over and seven three ten and eleven, one and fifteen point three centimetre क्या आ गया स्क्वायर। यही आपका आंसर है। तो देखिए यहाँ पर हमने एक डेसिमल तक निकाला है, ठीक है, क्योंकि वन हंड्रेड फिफ्टीन पॉइंट थ्री ये एक डेसिमल है केवल। तो यहाँ पर जब एक डेसिमल के लिए बोले तो आपको डिवाइड करके दो डेसिमल तक निकालना है और देखना है कि राउंडिंग ऑफ हो रहा है कि नहीं। यदि राउंडिंग ऑफ होगा तो एग्जैक्ट आपका आंसर आ जाएगा जैसा आना चाहिए, ओके। और राउंडिंग ऑफ यदि नहीं हो पाएगा तब भी आपका आंसर जो आएगा वही होगा। मान लीजिए यहाँ पर ऐसा होता, यदि थर्टी नाइन पॉइंट टू टू आया होता तो यहाँ पर क्या करते, इसको राउंडिंग ऑफ करके मैं लिखता नाइन्टी थ्री थर्टी नाइन पॉइंट और टू, क्योंकि यहाँ पर ये जो टू है वो क्या है फाइव से लेस है, इसलिए हम इस टू में चेंज नहीं करते, केवल टू ही लिख देते हैं, ठीक है, क्लियर है, ओके। तो आप समझ में आ गया होगा। तो thank you so much for watching, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन में नेक्स्ट वीडियो के साथ। सो बाय।